सर ये CIVIL COURT कौन होता है? सर जहाँ पे सिविल क्लोथ पहन के जाते हैं। नहीं भाई, सबसे ऊपर हाई कोर्ट है, फिर सुप्रीम कोर्ट है। नो, सबसे ऊपर सुप्रीम कोर्ट, फिर हाई कोर्ट। उसके नीचे जितने लोअर कोर्ट्स होते हैं वहाँ अलग अलग कोर्ट्स का अलग अलग काम है। सास बहू का झगड़ा, पड़ोसी का झगड़ा, पड़ोसी के कुत्ते ने हमको काट लिया, हम उसको काटना चाहते हैं, वगैरह वगैरह। ये सब मैटर्स कहाँ डिसाइड होते हैं? CIVIL COURT में। बट चोरी हो गई, डकैती हो गई, समझ में आ गया, किडनैपिंग, एबडक्शन हो गया, खून खराबा हो गया, ये क्रिमिनल कोर्ट में जाएगा। इज दैट अंडरस्टूड? तो supreme court followed by high court और उसके नीचे लोअर कोर्ट में सब आते हैं। तो कोई भी डिस्प्यूट जो प्रॉपर्टी से हो, कॉन्ट्रैक्ट को ब्रेक किया हो, पैसे की गड़बड़ी की गई हो, घपला किया हो गया हो लेन देन में। हाँ सर, मौसी जी की शादी में पापा ने ग्यारह हजार रुपए शगुन दिया था उनके बच्चों की शादी में। अच्छा, हमारी शादी मौसी जी इक्कीस हजार दी है, इन्फ्लेशन के हिसाब से इक्यावन हजार होना चाहिए। वो शादी दस साल पहले हुई थी। सर हम CIVIL COURT में केस करेंगे, नहीं कर सकते केस, सोशल रिलेशन है ये। ओके सर, गए थे एक जगह खाना खाने, ग्यारह सौ शगुन भी दे दिए, पनीर का एक टुकड़ा नहीं मिला, तरी तरी मिली थी ग्रेवी, हम सर केस करेंगे उनके ऊपर, नहीं कर सकते। माइनर ओमिशन, थोड़ी बहुत गड़बड़ियाँ अगर की हों तो ये सारे के सारे प्रोसेसेस सिविल प्रोसेसेस होते हैं और इनकी सुनवाई कहाँ पे होती है? CIVIL COURT में। So courts of law administer justice in the nature, जहाँ पे किसी के साथ कुछ गलत हुआ है बट खून खराबा या जान का लेन देन नहीं हुआ। तो यहाँ पे जब आप केस वेस करेंगे ना तो कोर्ट बोलेगा ऐसा है भैया, आपके ऊपर रोक लगाई जाती है कि आपने लोगों से पैसा लिया कि उनको जमीन पे घर बना के दोगे, अभी सरकार ने आपको जमीन बेची ही नहीं। सर मतलब मैंने एक वेबसाइट बनाई डब्ल्यू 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 डॉट स्पेस में देंगे सबको घर डॉट कॉम, और लोगों से एक एक लाख रुपए सिक्योरिटी मनी लेना स्टार्ट कर दिया। लोगों को बोला पच्चीस साल में हम आपको स्पेस में घर दे देंगे। समझ में आ गया? अभी चालीस साल तक तो नासा का कोई प्रोजेक्ट नहीं था, बेवकूफों ने पैसा दे दिया, पच्चीस साल बीत गए और घर तो किसी को मिला ही नहीं। लोगों ने मेरे खिलाफ केस कर दिया। तो जज साहब बोलेंगे ऐसा है, जिनका जिनका सर आपने पैसा लिया है ना, आठ प्रतिशत रेट ऑफ इंटरेस्ट के तहत जितना पैसा जिससे लिया था आठ परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट के साथ उतने इंटरेस्ट उतने टाइम के लिए इंटरेस्ट के साथ पैसा वापस करिए। और अगली बार से अगर ये नौटंकी किए डब्ल्यू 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 डॉट स्पेस में सबको घर देंगे डॉट कॉम पैसा लिए, आपको जेल भेज देंगे, वहीं आपका स्पेस हो जाएगा। तो ग्रांटिंग इंजंक्शन का मतलब स्टॉपेज, स्टे लगा देना, अब हम ये हरकत नहीं कर सकते। इज दैट क्लियर? तो जब देखा गया कि नदियों को पन्नियों से बहुत नुकसान हो रहा है, सारी पॉलिथीन बनाने वाली फैक्ट्रियों से बोला पचास माइक्रोन से कम की पन्नी अगर बनाए तो वो कटे पेटे की नहीं, रिसाइकिल नहीं होगी, आपकी फैक्ट्री पे बैन लगाया जाता है। तो इंजंक्शन का मतलब so as to put a stay order, restrict करना। तो इंजंक्शन का सिंपल मतलब है रोक लगा देना। समझ में आ गया CIVIL COURT क्या काम करेगा? जेल नहीं होगी। चलिए सर, अच्छा सर जेल नहीं होगी, अंडरस्टूड दिस। और सर अगर वो शर्मा जी की बहू ने उनकी वाइफ को मारने की जुर्रत की तो, तो भाई क्रिमिनल प्रोसीजर धारा 307 अटेम्प्ट टू मर्डर चलेगा। Is that clear? तो शर्मा जी की वाइफ मतलब सासू माँ क्या बोलेंगे, अगली बार से बुढ़िया सास अपने किसी बेटी की शादी ना करना। Is that clear? तो वो तो हो नहीं सकता भाई, राइट टू मैरिज भी आपका राइट है। समझ गए? कुछ शब्द है बच्चों बड़े आसान आसान। आपने मेरे खिलाफ कोर्ट में केस करना है, उस कागज के टुकड़े को जिसपे आपने एप्लीकेशन लिखा क्या बोलेंगे उसको? प्लेंट। और आपको क्या बोलेंगे? प्लेंटिफ। समझ में आ गया? मैंने रिप्लाई किया, हाँ ठीक है बताएँगे, I am giving a document, जिसे बोलेंगे रिटन स्टेटमेंट, और मेरे को बोला जाएगा डिफेंडेंट। क्या बोला जाएगा? डिफेंडेंट। पापा ने कहा ऐसा, इधर आओ जरा, पापा हो गए प्लेंटिफ और आप हो गए डिफेंडेंट। समझ में आ गया? आपने पापा को बोला जरा मेरी एक बात सुनेंगे, आप हो गए प्लेंटिफ, पापा हो गए डिफेंडेंट। ध्यान दीजिएगा बच्चों, ये प्लेंटिफ और डिफेंडेंट सिविल केस में होते हैं, क्रिमिनल में अक्यूज्ड और गिल्टी शब्द चलते हैं। समझ में आई बात? एपेलेंट कौन होता है? लोअर कोर्ट में केस था, मैं हार गया, मैं अपर कोर्ट में फिर से केस करूँगा आपके ऊपर, तो मैं हो गया एपेलेंट और आप हो गए रिस्पोंडेंट। आप हो गए रिस्पोंडेंट। समझ में आ गया? समझ में आ गया? पक्का? प्रोसिक्यूशन क्या होता है? जो विक्टिम का साइड ले केस करने में। मेरे घर वालों ने मेरे को बोला घुमाओ हमको, इतना गाड़ी चलवा, इतना गाड़ी चलवा, एक दिन में 5 लाख किलोमीटर चलवा दिए, तो मैं उनके ऊपर केस करूँगा कि मेरे को दंड दिया जा रहा है, तो मेरे तरफ वाले लोगों को प्रोसिक्यूशन बोला जाएगा। भाई प्रोसिक्यूशन की ये दलील है, सौरभ सर की ये दलील है, उनसे 5 लाख किलोमीटर गाड़ी चलवा ली गई। ओके,
ये कैसे डिसाइड हो गया पहले से क्रिमिनल है
मेरे ऊपर अन्याय हुआ है ना, मैं आपके ऊपर अन्याय करता हूँ ना आपको पढ़ाकर, सर हमें इतना पढ़ाया जा रहा है, सर हम 15 मिनट की क्लास के लिए आपने 1 घंटा घसीट दिया, तो आप कौन होंगे? आप प्रोसिक्यूशन साइड होंगे, तो मैं डिफेंस होऊँगा। Is that understood? Application, जिसको तुरंत रिलीफ चाहिए वो क्या देगा? एप्लीकेशन। एप्लीकेशन प्लेंटिफ भी दे सकता है और डिफेंडेंट कोई भी दे सकता है। जज साहब 15 दिन की मोहलत दे दो, तबीयत खराब है थोड़ी सी, बेटी का ब्याह निपटा लूँ फिर केस लड़ूँगा आके, तो मैं कौन हो गया?
एप्लीकेशन देने वाला पर्सन, उस नोट को एप्लीकेशन बोलेंगे। कोर्ट कह रहा है ठीक है पंद्रह दिन बाद ये होगा, इतने दिन में आप ये काम कंप्लीट कर लीजिए। पुलिस से बोला और छानबीन करिए, इसको बोलते हैं इंटरिम। इंटरिम मतलब अंग्रेजी का शब्द है in between, in between, in the mean time, in the mean time. Arrested and accused बताने की जरूरत ही नहीं है। When a person is arrested by a police during investigation, ये तो कुछ गड़बड़ किया है, he has committed an offence, person is known as arrested. But इसका ये मतलब नहीं है कि अरेस्ट कर दिया तो आप तिहाड़ जेल चले जाएँगे, वो सिर्फ लोकल जेल में रखेंगे, फाइनली बड़े जेल में आपको जब साबित कर दिया जाएगा कि आपने जुर्म किया है तो बड़े जेल में आपको परमानेंटली भेज दिया जाएगा। बोलते हैं ना इन्होंने मर्डर किया था, तीन दिन के रिमांड पे भेजा गया है, पुलिस वहाँ ठोक ठोक के उगलवाएगी आपसे, इंटरोगेशन करेगी आपसे, you are N. And जब आपके ऊपर केस चला और कोर्ट ने आपको साबित कर दिया कि आप गड़बड़ थे, then you are an accused. Even remand में भी जब भेजा जाता है तब भी अक्यूज्ड ही होता है वो। ओके, पक्का? तो मोहल्ले में चोरी हुई, आपने कहा शाहरुख खान ने चोरी की हमारे यहाँ, शाहरुख खान कैसे, तुमको काम तो मिल नहीं रहा मूवी में, तो तुम चोरी करोगे करोगे। आपने इल्जाम लगाया, एफआईआर दर्ज की, पुलिस ले गई तीन दिन तक। तीन दिन से ज्यादा रखने के लिए पुलिस को उनको कोर्ट में प्रेजेंट करना पड़ेगा। जज साहब अभी पूरा उगलवा नहीं पाए, तीन डंडा मार के, डंडा नहीं मार सकते आप, ये गलत है, फिजिकल हम नहीं दे सकते। Got it clear? Sir वो मूवी में तो दिखाते हैं, वो मूवी में ये भी दिखाते हैं मारना ऐसे कि चोट के दाग ना नजर आए, नहीं तो पुलिस वाले निपट जाएँगे। तो तीन दिन के लिए आप बस रख सकते हैं, उसके बाद कोर्ट में जुडिशियल मैजिस्ट्रेट के सामने प्रस्तुत करना पड़ेगा, भाई आठ दिन की परमिशन दीजिए, इनसे और उगलवाना है। आप साबित हो गए अब एक तरह के सेमी अक्यूज्ड। समझ में आ गई सारी लीगल टर्मोलॉजी? चलिए, नेटवर्क कवरेज एरिया, कितनी दूर तक कोर्ट का एरिया है, it is jurisdiction. McDonald's का बर्गर खरीदिए और आपने जैसे ही खाया कुछ तार नजर आ रही है, आपको लगा ये क्या है, पता लगा कॉकरोच था उसके अंदर। मम्मी कह रहे खा जाओ खा जाओ खा जाओ, आलू टिक्की के नाम पे कॉकरोच मिल रहा है, नॉन वेज बर्गर है, महँगा मिलता है, कॉकरोच को पकड़ना ढाई सौ का है, ये लोग चालीस में ही दे रहे हैं। तो नीचे मैकडोनल्ड्स के बिल में लिखा था, all disputes are subject to the jurisdiction in the courts of New Delhi only. मतलब आपको अगर हमारे ऊपर केस करना है, सिर्फ नई दिल्ली में केस करिए तो हमारा वकील आएगा, वरना नहीं आएगा। तो लिखा होता है, आज के बाद देखिएगा, आज तक आपने नहीं देखा होगा, all disputes are subject to the jurisdiction of the courts of New Delhi only. तो जुरिस्डिक्शन मतलब कोर्ट का एरिया ऑफ स्पैन क्या है, किस लेवल तक के केसेस की वो सुनवाई कर सकता है। न्यू दिल्ली कनॉट प्लेस में एक्सीडेंट हो गया, और एक आदमी मर गया, क्या साकेत नगर पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट लिखी जाएगी? नो। जहाँ पे एक्सीडेंट हुआ है वहीं के पुलिस थाने में। तो हर पुलिस थाने का जुरिस्डिक्शन एक पर्टिकुलर बाउंड्री तक होता है। Are people understanding और नॉट? तो ऑफलाइन क्लास में मेरा जुरिस्डिक्शन क्या होगा? रूम। ऑनलाइन क्लास में पूरा यूट्यूब। तो टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन मतलब जिस एरिया के तहत होने वाली हरकतों के केसेस की सुनवाई हम कर सकते हैं, that is known as what? Territorial jurisdiction. कभी कभी आप स्कूल में दूसरी क्लास में फुदकते हैं, टीचर घुमा के दो घंटा आप लगाते हैं आपको, क्योंकि आपने अपने टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन को क्रॉस कर दिया है। आप गए बगल वाली क्लास में, टीचर यहाँ क्या कर रहे हो? हमसे पैसा लिया, पैसा लेने आए हैं, आप दे दीजिए तो। That is pecuniary jurisdiction. Class आपकी नहीं थी बट आपने दोस्त को उधार दिया था, तो भाई टीचर आपको परमिट दे देगा क्लास में आने का। जब पहली बार आपको कोई टीचर मिला आपकी क्लास के बाहर, पूछा यहाँ क्या कर रहे हो? सर वो गेम्स पीरियड है, वहाँ जा रहे हैं। It is original jurisdiction. एक एग्जाम्पल इसका देता हूँ। मैंने इलाहाबाद में मैकडोनल्ड्स में बर्थडे पार्टी रखी, काफी खाना उन्होंने गलत दे दिया मेरे को। मैंने इलाहाबाद के लोअर कोर्ट कंज्यूमर कोर्ट में केस किया, उन्होंने डिक्री पास कर दी, भाई ये कोर्ट केस यहाँ सुनवाई नहीं हो सकती क्योंकि इनके बिल में लिखा हुआ है disputes are subject to the jurisdiction of the courts of New Delhi, तो कृपया करके हम नई दिल्ली तीस हजारी कोर्ट को बोल रहे हैं, वहाँ पे आपका केस सुना जाएगा। तो इलाहाबाद का कंज्यूमर कोर्ट क्या हो जाएगा? ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन। और फिर जब वो वहाँ चला गया तो it became territorial. Is that clear? पक्का? बट अगर मुथूट फाइनेंस की बात है तो मनी क्लेम है, तब पिक्यूनियरी हो गया। एपलेंट, मैंने कोर्ट केस किया in the city of Meerut, UP में आता है, कहाँ आता है? सास बहू का झगड़ा था, सास जीत गई बहू हार गई, सास जीत गई, अब बहू को हाई कोर्ट में केस करना है। हाई कोर्ट तो पूरे यूपी में सिर्फ प्रयागराज सिटी में है और ब्रांच ऑफिस जिसको बेंच बोलते हैं वो लखनऊ में है। तो एपलेट ये होता है जो अगली कोर्ट होती है। हाई कोर्ट में बहू जीती सास हारी, अब कहाँ जाएँगे? सुप्रीम कोर्ट। तो सुप्रीम कोर्ट का टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन पूरा हिंदुस्तान है, हाई कोर्ट का टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन अपना स्टेट है, पिक्यूनियरी जुरिस्डिक्शन किसी भी कोर्ट का कुछ भी हो सकता है जहाँ पैसे का लेन देन है। पहली बार जहाँ केस आया शायद वहाँ पे सुनवाई ना हो, ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन। एपलेट जुरिस्डिक्शन हमेशा अगला कोर्ट होता है, हमेशा अगला। समझ में आ गई बात? समझ में आ गई बात? एपलेट जुरिस्डिक्शन हमेशा स्टार्ट होगा हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट से, लोअर कोर्ट का एपलेट जुरिस्डिक्शन होता ही नहीं, वहाँ तो फर्स्ट टाइम कोर्ट आता है। टेक्निकलिटी समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? मैथ्स और फिजिक्स है पूरी की पूरी।
Jurisdiction as to subject matter. झगड़ा हो गया हस्बैंड वाइफ का, वाइफ कह रही है ऐसा डाइवोर्स लेता तुम भी दूसरी शादी कर लो हम भी कर लें, इंटरकास्ट करते हैं, पचास हजार क्रिश्चियन कन्वर्ट होने में पैसा मिलेगा, फिर वापस शादी कर लेंगे, फिर इंटरकास्ट कर लेंगे, हर महीने शादी करेंगे, पचास पचास हजार मिलेगा। ये कहाँ जाएगा मामला? फैमिली कोर्ट में। समझ में आ गया? और अगर पड़ोस के शर्मा जी के लड़के को आपने मार दिया, शर्मा जी अंदर अंदर बहुत खुश हैं, ना लायक आए दिन उल जलूल डिमांड करता था, बट भाई सोसाइटी को दिखाने के लिए केस तो करना पड़ेगा आपके ऊपर, क्रिमिनल कोर्ट में जाएँगे। किस तरीके का है? एक तरह से पिक्यूनरी जुरिस्डिक्शन भी children jurisdiction as to subject matter ही होता है, क्योंकि यहाँ पे भी बात की जा रही है पैसे के लेन देन की। समझ में आई बात? पक्का? चलिए, खाना बन रहा है। अच्छा, पापा ने पूछा जाओ मम्मी से पूछ के आओ खाना कब मिलेगा। मम्मी कह रही है बोल दो Res Subjudice, खाना बन रहा है, लीजिए Res Judicata, खाना बन गया, काट काट के खाइए। जब कोर्ट में केस पेंडिंग है, ये लोग यार बहुत देर लगा रहे हैं, मैं जा रहा हूँ दूसरे कोर्ट में केस सुनवाने। अरे कोर्ट है, ढाबा नहीं है, यहाँ खाना मिला वहाँ चले जाएँगे। जब तक एक कोर्ट में केस पेंडिंग चल रहा है, खबरदार आप दूसरे कोर्ट में गए। अगर आप चले गए तो कोर्ट पूछेगा वकील से कहीं और तो नहीं चल रहा, नहीं चल रहा, और झूठ बोल दिया। अब जज साहब वकील को निपटाएँगे तो सर ये पता नहीं चलेगा, नहीं पता लग जाता है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट एविडेंस तो वहाँ जमा है। सर कलर्ड फोटोकॉपी करवा लेंगे सिविल लाइंस में अग्रवाल फोटोकॉपी वाले से, वहाँ आप निपट जाएँगे, वो गलत है। तो रनिंग केसेस जब तक डिसाइड नहीं हो जाते अगले कोर्ट में ये नहीं जा सकते, इसको बोलते हैं res sub judice, res sub judice, sorry judice नहीं judice, section 10 of the civil procedure court में गया। समझ में आ गया? और जहाँ पे कोर्ट का डिसीजन आ चुका हो, judgment, decree, order, determination, sentence, क्या हो गया? Res Judicata, काट दिया, सब हिसाब किताब क्लियर। याद रखने का तरीका समझ में आ गया? एक्स ने वाई को कोर्ट केस कर दिया क्योंकि वाई ने उसको धोखा दिया था। क्या धोखा दिया था? वाई ने अपनी सेवाओं में नेग्लिजेंस किया, बोला वाई को जाओ कस्टमर से पेमेंट ले आओ, नोट गिन के लाना, ये पचास हजार की जगह अड़तालीस हजार ले आया। वाई कह रहा मैं तो नहीं दूँगा दो हजार, कह रहा कैसे नहीं दूं, तो आप पप्पा भी देंगे, हमने सर का लेक्चर देखा हुआ है, हम तुम्हारे ऊपर कोर्ट केस करेंगे। एक्स ने कोर्ट केस किया, सूट डिसमिस हो गया। डिसमिस मतलब सुना ही नहीं गया, सुना ही नहीं गया। <coughs> ध्यान से सुनिएगा, केस सुना ही नहीं गया। एक्स ने धोखाधड़ी का मुकदमा वाई के ऊपर किया, धोखाधड़ी का मुकदमा वाई के ऊपर किया। The suit is for damages is barred as it is res judicata. Already decision हो चुका है भैया, अब फिर से हम इसको नहीं सुनेंगे। I hope so लोग समझ रहे हैं मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर एक्स ने वाई के ऊपर केस किया, एक कोर्ट में ये ऑलरेडी केस चल रहा है, सॉरी एक्स ने केस किया वाई के ऊपर और एक कोर्ट में ऑलरेडी केस चल रहा है, जब तक डिसाइड नहीं हो जाता एक्स इस केस को दूसरे कोर्ट में नहीं फाइल कर सकता। इसको बोलते हैं Res Subjudice. डिसाइड हो गया तुम्हारा बकवास केस था, कोई नहीं सुना जाएगा। एक्स एपलेट कोर्ट में जा सकता है, ऊपर जा सकता है, उस कोर्ट में सेम या उस जैसे किसी लोअर कोर्ट में फिर से सुनवाई नहीं कर सकता। अगर एक्स उत्तर प्रदेश का था और वाई चेन्नई का था, एक्स ने यूपी के लोअर कोर्ट में केस किया, डिसमिस हो गया, फिर से एक्स यूपी के लोअर कोर्ट या चेन्नई के लोअर कोर्ट में केस नहीं कर सकता। एक्स चेन्नई के हाई कोर्ट में और उत्तर प्रदेश के हाई कोर्ट में केस कर सकता है। तो कहने का मतलब Res Subjudice का मतलब जब तक डिसीजन आ नहीं जाता आप दूसरी जगह मुँह नहीं मार सकते। जब तक अपनी प्लेट का खाना खा नहीं लेते दूसरी जगह देखना भी पाप है, नदी किनारे सांप है। अगर अपनी प्लेट का खाना गिर गया तभी दूसरी प्लेट ले सकते हो। पेट भर गया अपने खाने से, कुछ और खाओ, वो सेम खाना नहीं खा सकते। लॉजिक समझ में आ गया? तो कुछ टीचर्स बोलते हैं सिर्फ पेंडिंग को ये और डिसाइडेड को ये नहीं, उसके आगे भी बहुत चीजें हैं, ताकि अर्जी फर्जी आप दस कोर्ट में एक साथ केस चल रहा है, कहीं तो डिसीजन पॉजिटिव आएगा, कोई लॉटरी का सट्टा नहीं है, चार पाँच लॉटरी का टिकट खरीद लिया कहीं तो जीतेंगे, नो। तो यहाँ पे एक बार में एक चीज के ऊपर एक केस हो सकता है, समझ में आ गया? हाँ, एक्स वाई के ऊपर एक कोर्ट में धोखाधड़ी का कोर्स करे, केस करे, दूसरे में कोई और केस, तीसरे में कोई, ये चल सकता है। बट एक तरह का ट्रायल एक कोर्ट में जब तक खत्म नहीं हो जाता दूसरे कोर्ट में उसकी सुनवाई नहीं होगी। और Res Judicata क्या बोलता है? जब केस सेटल हो जाएगा, डिसाइड हो जाएगा, सेम कोर्ट में सुनवाई नहीं होगी, उसके हायर कोर्ट में होगी। तो principle of finality of litigation and conclusiveness पे बेस्ड है कि बार बार हम एक चीज की सुनवाई नहीं करेंगे। अब एक ध्यान दीजिएगा मेरी बात पे, जुडिशियल रिव्यू, जुडिशियल रिव्यू बड़ा भौंकते थे हम लोग, वो रिव्यू है, व्यू नहीं है। What review, अलग तरीके से उसको सुना जाएगा। तो आपको एग्जाम में टीचर फंसा सकता है, Res Judicata जुडिशियल रिव्यू को कॉन्ट्राडिक्ट करता है, ऐसा that is review, that is review. और एपलेट कोर्ट ऊपर जा रहे हैं ना, ये तो लोअर कोर्ट की बात हो रही है, CIVIL COURT की बात हो रही है। Technicality is getting clear.
हाँ, एपलेट कोर्ट, हाई कोर्ट, वहां पे जुडिशियल रिव्यू हो सकता है, ठीक है। एक हाई कोर्ट में जुडिशियल रिव्यू चल रहा है, दूसरे में नहीं कर सकते, क्यों? Res Subjudice हो गया, ठीक है। फिर हार गए, सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, फिर से हाई कोर्ट में एक बार और देख लो जरा, Res Judicata हो गया ये तो नहीं समझे, समझ में आ गया? तो founded on the principle of justice, equity and good conscience. So once the first suit is determined, matters raised in the subsequent suit would be res judicata reason by decision of prior suit. Semi-finished और ये finished applies for matters pending into court already decided. समझ में आ गया? चलिए अदर कोर्ट्स की कहानी थोड़ी सी तो मैंने आपको बता दी थी, बाकी अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। फाइन, चलिए दैट्स ऑल फॉर टुडे।